मैं सप्रथम अपने परमाराध्यतम गुरुपात्पद्मनित्य दिला प्रविष्ट उन्दिश्मपाद अस्तो तस्तिश्मद्भक्ति प्रज्ञान किश्व गुरुष्वामी महराजी के सीचर्ण कमलों में मैं देखता हूं कि यहां पर हिंदी समझने वाले लोगी अधिक हैं इसलिए मैं हिंदी में बोल रहा हूं एंफार इंग्लिश नौइंग परसन धामोदर महराज में टांसलेट तो मैं सबसे पहले इस मंदिर के बहुत थापकों को मैं धन्यवाद देता हूं जो कि हम लोगों के लिए साथ दिनों के लिए इस मंदिर को इस मंदिर में हरी कथा काने के लिए भागवत कथा काने के लिए हमें स्थान दिया है और जीन लोगों ने यहां पर भागवान की कथा काने के लिए इसको सजाया है अच्छे तरह से इसको बनाया है इसके दिए जो आयोजन करने वाले हैं इस सबको मैं धन्यवाद विशेश करके देता हूँ कृष्ण जगत में प्रगठ हुए थे अलग अलब अपने भक्तों की मनों बंच्छा पूर्ण करने के लिए वेकंस के कारागार में देवकी के घरबशडी प्रगठ हुए और गोकुल में नंद बाबा जशोदा के विशेश करके जशोदा के घरबशडी प्रगठ हुए क्योल मत्वुरा में ही प्रगठ हुए ऐसी बात नहीं वलकि अंसिक रूप में वे संख चक्र गदापत्म लेकर हाथों में नारायन के रूप में आभिफूत हुए गर्भ से पैदा नहीं हुए उनका गर्भ जाप संस्कार भी वहां नहीं हुआ भला सोलव बर्ष की अवस्था जैसे वाले संख चक्र गदापत्म धारण करने वाले नाना प्रकार के आप भोश्वनों से सुषज्जी उनका जब्र कैसे हो सकता है प्रकठ हुए और गोकुल में जशोधा मैया के गर्भ से प्रकठ हुए उनका वहां पर नाड़ी छेदन हुआ शंशकार हुए वहां पर नंद बाबाने आनंद में भारकर करोणो करोणो गोवों को दान किया और सब नाना प्रकार के जो कुछ उनके भंडार में था वो तो स्री जी वहां पर थी कोई भंडार में कमी नहीं है दान करते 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 ठक गए कोई लेदे वाला थी नहीं गहा ऐसा महां महुत सब्वहां पर हुआ इसलिए कृष्ण ने पुर्ण रूप में स्वाइन भगवान के रूप में द्यूभुद्ध मोड़ी धर के रूप में द्यूभुद्ध एक छोटी सी शीशू जैसे वहां पर प्रकट हुए और यहां पर आदिल फूथ हुए इसके बाद में उन्होंने प्रज में पुत्ना त्रिणावर्ट सक्टासूर अगासूर पकासूर इत्यादी राक्षवसों का उद्धार किया इस तरह से उन्होंने अंत में बिन्दाबन के बंसीबट में राशित्यादी किया गोपियों के साथ में नित्य गीत किया मधूर के लाएं की और इसके बाद में त्वार्टा पुरी की दिलाएं सब लिए किसली कृष्णाय आने का तात्पर्ज उनका क्या था आने का तात्पर्ज यह था कि हम भगवान के नित्य दास हैं उनकी सेवा को भुलने से हम लोगों को माया ने पकड़ करके इस अंसान पी जेल खाने में फेंट दिया हठाकड़ी बेड़ी लगा दी हठाकड़ी बेड़ी क्या यह थूर सरी देकर यह मैं हूं यह मेरे हैं यह बेड़ी को पहना दिया अशक्तियों से जगण दिया और फिर इस शरीर को शुखी होने के लिए सारा जीवन काज़ करता है रूपे पैसे कमाता है अंत में बुढ़ा हो जाता है चल फिर नहीं सकता तरह-थरह के रोप हो जाते हैं अंत में इस पंचभातिक सरी को छोड़ देता है सात्या ले जाता है कमाई का एक पैसा भी सात में लेकर मिन जाता है उसके पुत्र, उसकी पत्नी, संसार का कोई भी उसके साथ में नहीं जा पाता, कहां जाता ये भी ठीक नहीं। फिर दूसरा जन, गधे, गोडे, सूकर, कूकर के रुप में आता है, कभी स्वार्प में जाता है, कहीं भी उसे सूक नहीं मिलता, बिना भगवान की सेवा से कोई नहीं सुखी हो सकता। भगवान देखते हैं कि हमारे प्यारे जीव, हमारी स्वेवा छोड़कर मरिक तृषणा में इदर दर भूम रहे हैं, करोणों जन में ले रहे हैं, मर रहे हैं। इनको कैसे सुखी किया जाएं। इसलिए कभी वे स्वाइंग आते हैं, कभी अपने आवतार के रूप में राम जी सिंग कल की बामन के रूप में आते हैं। और कभी कभी अपने परिकरों को आचाज और गुरू के रूप में जगत में भेटे हैं, जो हमारा श्मर्ड दिलाएं, ओ देखो तुम लोग, ये सरीर नहीं है, इसके अंदर में आत्मा हो, इसके अंदर में जवात्ना भी है, तुम उनके नित्त से वखो, भुलने के वज़ जैसे नुमारी ये दर्शाद, इस प्रकार से उनसे सुन करके, गुरू के निकट जाएंगे, उनसे हरिनाम दिख्षा लेंगे, और तत्पस्चाद, भक्ति के अंगों का पालू करते, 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 सदा के लिए सुखी हो जाएंगे, आवा का मन का मार्ग सदा के लिए उनका बंदू. धामदर महरादा. हो देकर जाएंगे, जनसे प्रिष्छ ऑनını रणते, का व्तिश प्रशादी ऑन से टिटब महराद महरन, वहा करते, करते महरा दिर्ह एंगे y Taundal-my अंसेत रंदो, जिस प्रादावम म्हत हुरू के सवगत स्वह की अंगा निऑव, उनसे वह तो, पर्या म्हत हुरू. अप्स्प्रि कर दु नहीं है, प्रिजर्सक्रिवान जवां दुडिय अक्रिष्ने करुछा है कि लिकले mist Ásik रॉड़ी एकि आप के या ऱाफ्ट्सक्ट कुंट से कर छोडिप्समृति प्र।ाव्णी है प्रेश्ने करुज्छ इंप् ही हैं से प्राप्ट, गौछ वोलों वोलो धनिगान अच जांस, घास्ताओंगा जाँक्राइण देताइव टेड़ोह, शक्याओण लॉद्सान, सब्सक्राइण प्रिंधवन करोप्स हे लॉड़ाँ भॉड़ान, बोलों नादपने लॉटा, अपर आप ने का बनेक्ताःत है, इंचाता हैं तिन जा पॉ फ्रीम्हूमव यस्टा गी। देम इनफन से मेरे से देव्याज़ुन। ज्याज़िवारो च। उंप। इनफन प्रिंदावन कृष्णा पेरा प्री कृष्णा हुष्छा। वेल विख्टिवारो फुकार्टलप्स पृष्णा, और हैं वो ज्याज़। मेर्स जाह्हावालों गव्ठावावज़ यावावावावावात है धिकावे लोगने लिए मोँ व करिंग सेव बनास्मी मार्भावावात है रहलते हैं गलो लिए वाही न चाहने अपने निर संप कोई लेदावानी है that time such a festival of happiness was therein see Vrindavan so see Krishna the supreme original personality of Godhead appeared and took birth in Vrindavan with his two-handed form endowed with unlimited sweetness there at Vrindavan he performed pastimes like delivering demons such as Putana, Agasod, Barkasod and others then he grew up he matured as we say and then finally in Vrindavan he performed his pastimes such as Rasvila by calling his food he attracted all the Gopis then from there he went to Dwaraka and performed unlimited activities but really the question comes why does the supreme lord come to this material world? because he knows that we are actually his eternal servants but because of forgetting him we are rotating in the cycle of birth and death forgetting him we have become bound by ignorance therefore we have been chained to this world what is the chains of this world? that is this gross material body made of earth, water, fire, air and ether what are the chains that bind us to this world? this is our attraction to our wife, sons, children, wealth, home kin, country, etc. therefore we have forgotten our position as an eternal servant of the supreme lord and now the souls in this world are thinking I am this body and what belongs to this body is mine therefore old age comes and finally we have become afflicted by many many diseases and all the wealth which we have worked so hard to accumulate at the time of death is taken from us at the time of death even one dollar we cannot take with us and our wives, our children, our family members all remain here and even where we go at the time of death there is no guarantee therefore and then we even may take birth in lower species of life like dog, pig, camel even we may go to the higher planets or the lower planets but all our places are birth and death therefore the supreme lord knows perfectly well without his service there can be no enjoyment no real factual happiness at all therefore he comes to this world with this message all my beloved souls who are thirsting for enjoyment looking for happiness everywhere you should come and offer your hearts completely to me then you will be happy therefore the supreme lord comes himself in the form of sri krishna or he appears in the form of his incarnations like ram, nashringadev, barman, etc and sometimes sri krishna sends his own devotees who appear in this world in the form of devotees gurudev and the spiritual masters and bhagavan and his devotees come with this one message we are not this body we are soul eternal servants of the supreme lord and forgetting this we are rotating in this world of birth and death therefore hearing this message a fortunate person can come to the feet of bona fide spiritual master and from him take initiation in the process of chanting the holy name gradually by the guidance of the spiritual master and by the influence of the name of the supreme lord one develops faith in devotion as that faith mature it turns into the stage of preliminary ecstatic love of godhead called bhava bhakti and finally matures into complete pure love of the supreme lord which is known as prema bhakti इस प्रकार्ट श्ष्ष्ण श्रसार्वे बहुत तरखी लीडाओं को खरके पश्याद वे अपने अपरकट नित्य गोलोग बिंदाबन धाम में चले गए उसी समय में जी समय गए उसी समय में कल्युग आया अभी कल्युग चलत रहा है कल्युग आने के साथी साथ में तामसीक भाव बढ़ गए लोगों के भाव बदल गए इस्त्रियान बदल गई उनका सभाव भी बड़ी दूराचारी रहने लगी उस भी अपने धर्म को छोड़कर के गोभी ब्यविचारी हो गए जूट बोलने लगे भ्रह्मन अपने कर्तब्य को छोड़कर बाणी जिब्यों साय करने गला रुपया पैसा बस इसी के आमदनी में रह गए सुद्रों का राज होगा मंदित अंदि सब तूटेंगे भयान किस्थिती होगी उसमें भरपस क्या संसार के जितने इजिशी भर्षी थे साथ हज्यारी से दर के मारे नमिशारण्य में पहुंचे गोंती के खिनारे बहुती पवित्र स्थान है नमिशारण्य में वहां पर हज्यारों रिश्यों ने प्रम्हा ने और सब लोगों ने पड़े-पड़े जंगी किये वहीं पर आये और सक्त्र लगाया और उसमें सुद्गोष्वामी को बक्ता बनाया उन्होंने सुद्गोष्वामी से कहा हे सुद्गोष्वामी आप अपने गुरु सुद्गोष्वामी से समस्त शास्त्रों का साथ वेदार्त शुत्र सुना है और उसकी बैक्ठा के रूप में अक्रित्रम भार्ष्य श्रिमत भागवत को सुना है ये भागवत समस्त बेद उपनिशत शास्तर रामायन पुरायन इत्यादी इतिहार्ष महाभारत राम इत्यादी सबका शार है आपने सुना है आप बड़े गुद्धिमान है आप विचार करके हमारे कल्यान के लिए हमारी आत्मा के कल्यान के लिए आत्मा कैसे सुप्रसन्न हो विचार करके हमें बतलाईए इसलिए कह रहे हैं प्रायेन अल्प आयुसः सत्य हकलाव श्मिन जुगे जना मंदास मंद मतयो मंद भाग्यास श्यू उपद्जुतार। कल्जु के लोग पड़े अल्प आयुके हैं। सत्यु के लोग लाखों वर्ष जिवीत रहते थे। त्रेताजु के लोग भी पचास हंजारों तक जिवीत रहते थे। द्वापर के लोग और कम हो गए उमर में। छोटे छोटे हो गए। और कल्युग में लोगों की आयुग अधिक सद्धिक एक सो बर्ष की। और अपने इंद्रियों का दमन नहीं करने से आधिक पचास पर्ष की उमर कर गए। जीसमें से बच्पन का और कुछ सिखने में बीश बर्ष चला जाता है। सोने में रात आधि आयू उसी में सोने में गई। और बीश बर्ष तक किसी विशह में एक्सपर्ट होने में पढ़ने लिखने में गया। और फिर अंतिम जो अश्शी से डेक सो बर्ष की आयू है। उठापे में कमर्षी दी नहीं होती। कुछ कर नहीं शकते। ऐसे ही पीती जाती है। और आगया पांच-दस बर्ष विवासाती करना है, बच्चों का परिवरिश करना है, और घर बनाना है, आजकल तो बहुत से काम करने हैं। भगवान का बजन कब करेगा। चारो तरफ में उपत्रवे करिकाल में पास के पड़ोसों से मामला, मुकत्मा, जगण ना, रूप, तरफ तरफ रखे। इसलिए आप पिचार करके हमें बतलाइए जे हमारा मेरी आत्मा कैसे प्रसंद हो शरीर के लिए नहीं पूछा शरीर कैसे सुखी होगा ये नहीं पूछा पूछा क्या आत्मा कैसे हो इसलिए समझो जे मैं सरीर नहीं हूँ ये हाड मां सरक्त पैखाना पिसाब की ठैली है कुछ नहीं रही शीर करके फाड़ करके देखो इसका अत्रिक तो कुछ ही नहीं मिलेगा ये जन फगवान में क्रिपा करके दिया है देवता लोग भी इस मनुष्य जिवन के लिए तरस्ते हैं ऐसा मनुष्य जन भगवान ने दिया इसी में केवल भजन कर सकते हैं इसलिए इस जिवन का प्रधान और एक मात्र कर्तप्य है भगवान का भजन करना जो लोग संसार में उल्चे हुए हैं अपने इस मुल कर्तप्य को समझ करके वो बड़े मुर्ख है भगवान ने के वल एक मत्र अपनी आत्मा को परमात्मा को जान करके और परमात्मा जुवात्मा में क्या संबंदैज को जानने के लिए दिया भगों को भगने के लिए नहीं रूपया कमाने के लिए नहीं क्यों? ये तो कुछ भी तुम्हारे साथ में नहीं जाएगा। किसलिए गढ़े के समान इतना दिन रात परिश्ण कर रहे हो जिसको तुम साथ में नहीं ले जाग सकते। इसलिए प्यारे प्रियत लोग आप लोग इस जीवन को इस प्रकार से भोगों में मत कटाईए। अंतता कुछ समय निकालका उसको जानने की चेश्डा कीजिए। उसको जानना कठी नहीं है क्योंकि हमारा वो पिता का पिता है, अपना है। बस कहा दो, हे प्रभू मैं तुम्हारा हूं। मैं तुम्हारा हूं, तुम हमारे हो, और कुछ नहीं। और भगवान ने अपनी सारी सक्ति, सारे गून और सारी कृपा नामों में भर दी है कल जुग में इसलिए कल जुग केवल नाम अधारा कल जुग में नाम क्या त्रिकत और कोई गती नहीं है खाते किते समय चलते फिटते उठते बैठते सोते दिं में रात में सबेरे साम को धीरे धीरे माला से बिना माला के ड्राइविंग करते हुए हरे कृष्ण, हरे कृष्ण, मनही मन में करते हुए चले, रुषोई बनाते हुए भी कोई का सकता है, in all respect, in all ways, a man can do भाया, very easy, किन्तु हम मुर्ख, समय पातर के इतना सहज एक पैसे का खरच नहीं है, हरी नाम करने में, और हम मुर्ख जीर ऐसे नाम को नहीं करते हैं, दिन राख जो हमारे काम में नहीं आएगा, जीवन को बरबाद कर देगा, उसमें अपना सारा समय प्यदीत कर देते हैं। आप लोग इसे सुनें, ध्यान से, और आज नहीं भगवान का भजन करना कुछ समय निकाल करके कीजिए। कल क्या हो जायेगा, कोई कुछ ठीक नहीं जाता, कोई कहेगा, आज करो सो बन सो, क्या क्षट्खट में पडे हुए हूँ, समय प्ड़ा है बन सो, और एक कहता है, कल करो सो, आज करो आज करो सो, अब पल में परन रहे हूएगी। बहुत करो वेका। So Guru is saying we should not waste a second. Some foolish person thinks what is good I'll do tomorrow or the day after that. But a good thing we should not do even tomorrow, a good thing we should not even do now, a good thing we should do right immediately at this time. So the Supreme Lord, 5,000 years ago, after performing His different activities, fulfilling the desires for which He appeared in this world, then He disappeared from this material world and returned back to His abode, the spiritual world, the transcendental abode. So at that time when Krishna left, 5,000 years ago, immediately from that time began this present age of darkness called Kali Yuga. Now it's only 5,000 years old, the age of quarrel and hypocrisy. At that time after Krishna left, then Tamagun, ignorance, became very, very powerful. At that time people's natures changed. They forgot their religious activities. Ladies gave up their vows, their religion, their good behavior and adopted the behavior of low class persons. Men also gave up their religious practices, began telling lies, all types of bad activities. At that time the Brahmanas, who were meant to be in charge of the spiritual progress of society, gave up their devotional practices and began chasing after money, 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 brighter than sunshine, sweeter than honey. The temples of the Lord were neglected and broken. That time Sudras, 10th class, rascals, like our present day politicians, took charge of the country instead of high-thinking personalities. At that time the saints, 5,000 years ago, could see the influence of this present age of Kali. Therefore they became afraid and they went to the holy place called Naimissaranya. They collected together and collected the most qualified person. His name was Sri Sutta Goswami. And they asked him to be the main speaker. And they asked him this question. O Sutta Goswami, Guru Vusignasi Shasya, you are very, very qualified. You are very affectionate to your spiritual master. For you are Guru Dev Sri Sukadeva Goswami, you heard the Vedanta Sutra, and you heard the Akritambhasa, that book which is not compiled by anything. That is the Srimad Bhagavatam, which is the essence of all Vedic literatures, the Mahabharata, the Ramayana, everything. You are very intelligent and you've heard that Srimad Bhagavatam, which is the essence of all spiritual understanding. Therefore the question they asked, how can our soul be happy? How we can achieve auspiciousness in our lives? So Sri Sukadeva, Sutta Goswami replied, in the age of Satya Yuga, in the beginning of the millennium, people had very long lifespans, more than 100,000 years. In the next age, the age of Tretya Yuga, people's lifespan was cut into half. That time they lived barely 50,000 years. The Yuga, the age after that was Dwarpa Yuga. People lived just an insect-like life of 1,000 years. And now this present age of Kali Yuga, even we cannot find very hard to find someone who even lives for 100 years. Because people cannot control their senses. They're addicted to drinking, smoking, eating chicken and everything. Therefore their life is very short. We cannot find anyone who lives even to 100 years. So even if, say, someone lives 100 years, 50 years, they lose in sleep. 20 years, they lose in going to primary school, high school, college, university. In the last age of their life, from 80 to 100, people cannot even sit properly. They cannot even go to the bathroom themselves. Therefore, so many years are lost. Therefore, people only have five years in their life. In those five years, people get married. They have to have children, do some business, build a house. Therefore, when is the time for devotion? In this present age of Kali Yuga, we can see there is quarrel, hypocrisy, fighting, violence and conflict, disease, denigration, in all directions we look. Therefore, the sages never asked, how can my body be pleased? They asked, how my soul can achieve auspiciousness? Therefore, the answer Sutta Goswami is given. He said, we should understand, we are not this soul, we are not this body. This body is simply like a plastic bag covered inside its stool, urine, past, blood, mucus. If you just open a little bit, you can see inside, what nice things are there. But this body has a nice covering of skin. Therefore, we think this body is everything. But this human form of life is very rare. Even the demigods in the higher planets, they are praying to the Supreme Lord, when I can get a chance for the human form of life. Because only this human form of life, one can practice spiritual life or devotion. Therefore, those persons who act only for the enjoyment of their material body, they could have said, they are very, very foolish and very, very mistaken. This body is not for only material enjoyment, because even animals like pigs and donkeys, they have the same facility for material advancement. Therefore, such a person is considered to be like a donkey. Because at the time of death, we cannot take anything with us. Just like a donkey, he carries many things on his back, but at the end of the day, he cannot eat anything that he carries. In the same way, people who work only for this body, they are also like donkeys. Therefore, Gurdjieff said, my dear beloved friends, we should take some time out from our material activities and try to invest some time in our spiritual life. We should try to understand what is the relation, the eternal relationship between the individual soul and the supreme soul, called God. Therefore, the supreme Lord, he is so kind, he has invested all his potency, all his strength, all his mercy, all his beauty, all his sweetness, he has given in the name, Kali Yuga Te Keval Nam Tu Adar. In this age of Kali Yuga, there is no other process except the process of chanting the holy name. A person who does not take advantage of such a process, they are definitely the most unfortunate. They have been cheated and they are cheating themselves. Guru Mahal says, because it's very easy and free. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare Hare. It's free. And very easy. You can chant anytime. In the bathroom, driving, cooking, sleeping, walking, talking. You can always chant. Therefore, one should perfect one's human form of life by becoming attracted to this process of chanting the holy name. Thank you.